आज दो खबरें हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देंगी। पहली खबर है हमारे देश में दलितों के दो चेहरे। हमारे देश में किसी गांव में रहने वाले गरीब दलित परिवार पर अगर कोई अत्याचार होता है, किसी गरीब दलित की बेटी से कोई छेड़छाड़ हो जाती है, तो पुलिस वाले थाने में कई घंटे नहीं कई कई दिनों तक बैठा कर रखते हैं और तब भी इंसाफ नहीं करते, एफआईआर दर्ज नहीं करते। लेकिन इन्हीं दलितों की का वोट लेकर, इन्हीं दलितों का प्रतिनिधित्व करते करते जब कोई दलित बड़ा नेता बन जाता है, राजस्थान का डिप्टी चीफ मिनिस्टर बन जाता है, तो उसके बच्चे बिल्कुल अलग हो जाते हैं। तब उस दलित डिप्टी चीफ मिनिस्टर का बेटा उसी पुलिस को आगे पीछे लेकर रील्स बनाता है, वो रील्स की शूटिंग करता है और आगे और पीछे पुलिस की गाड़ियां चलती हैं उन्हें प्रोटेक्शन देने के लिए। आज हम आपको बताएंगे कि जब एक बड़े नेता का बच्चा पुलिस प्रोटेक्शन के अंदर रील्स बनाता है और आम लोगों के बच्चे, आम लोगों के बेटे सरकारी बसों में धक्के खाते हुए सरकारी नौकरी की परीक्षा देने के लिए जैसे तैसे संघर्ष करते हुए जाते हैं। ये दो तस्वीरें आज हम आपको दिखाएंगे और आज हम ये चाहते हैं कि हमारे देश में जो लाखों दलित हैं वो भी ये आज ये देखें कि उनके प्रतिनिधि जो हैं जब वो बड़े पदों पर चले जाते हैं तो कैसे वो अलग हो जाते हैं। इसके बाद आपको बताएंगे कि दिल्ली में हजारों मुसलमान एक सरकारी पार्क में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की प्रतिमा लगाने का विरोध कर रहे हैं और वो ये कहते हैं कि वक्फ बोर्ड की जमीन से लगे हुए इस सरकारी पार्क में झांसी की रानी की तस्वीर या प्रतिमा नहीं लग सकती। ये नया कानून आया है हमारे देश में, सोचिए कि वक्फ बोर्ड की जमीन से अगर एक सरकारी पार्क सटा हुआ भी है तो भी उसमें झांसी की रानी की प्रतिमा नहीं लग सकती। ये खबर आज बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करती है, इसलिए ये दोनों खबरें आज हम आपको दिखाएंगे। मिलते हैं आज रात 9 बजे black & व्हाइट में aaj tak पर।